नमस्कार दोस्तों, मैं Harish Yadav स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पर मेरे सही प्यारे दर्शकों का। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऑनलाइन बकरी पालन ट्रेनिंग के बारे में। और सभी को मैं बता दूं ये ऑनलाइन मोड है, तो आप घर बैठे जो भी हमारे किसान भाई हैं, जो भी हमारे नए दर्शक हैं, बकरी पालन करना चाहते हैं और इसे व्यावसायिक दृष्टि से देखते हैं और इसे एक व्यावसायिक रूप से अपनाना चाहते हैं, तो उनके लिए हमने ट्रेनिंग का आयोजन किया है। आप हमसे जुड़कर बकरी पालन ट्रेनिंग का हिस्सा बनकर आप बकरी पालन के बारे में बारीकियां समझ सकते हैं, इसके बारीकियों के बारे में जान सकते हैं, कब कौन कब कब कौन कौन सी समस्याएं आती हैं, हमें किस प्रकार की तैयारी की आवश्यकता होती है। इस ट्रेनिंग के दौरान इन सारी चीज़ों के बारे में जो जानकारी है वो पूरी तरीके से दी जाती है। मैं कुछ पहलू हैं उनके ऊपर चर्चा करने वाला हूं, साथ में आपको मैं ये भी बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। और यह एक मार्च से शुरू होने वाली ट्रेनिंग है, तो ये पूरे महीने चलने वाली है। एक महीने की आरा, आराम से आपको जिसमें बकरी पालन के बारे में हर एक जानकारी या हर एक जो पहलू होता है उसको कवर किया जाता है। हमें किस तरीके से भाई बकरी फार्म शुरू करना है, तो कितनी बकरियों के साथ शुरू करना चाहिए, किस नस्ल का चयन करना चाहिए, क्या तरीका होता है बकरी पालन करने का, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको जानकारी दी जाती है। फिर हम बात करते हैं कि जब भाई हमें किस ब्रीड का चयन करना है, तो कौन-कौन सी ब्रीड जो है वो व्यावसायिक दृष्टि से इनका पालन किया जाता है, किसमें किस ज़्यादा मुनाफा है, किस तरीके से हम इनका पालन कर सकते हैं, है ना, और कौन-कौन सी पद्धतियों को ध्यान में रखते हुए बकरियों का पालन किया जाता है। फिर जब हम कहीं से बकरियां लेकर आ रहे होते हैं तो उनको अपने यहाँ पर किस तरीके से ढालना होता है, एक अच्छी बकरी का चयन किस तरीके से किया जाए, उसके क्या-क्या गुण जो हैं वो हमें देखने चाहिए, एक जो अच्छा ब्रीडर है उसमें हमें क्या-क्या गुण जो हैं वो देखने चाहिए, हम इन पहलुओं के बारे में आपको बताते हैं। फिर जब हम फार्म की बात करते हैं तो हमें किस तरीके से अपने फार्म को बनाना है, कम खर्चे पर हमें किस तरीके से उसका मैनेजमेंट करना है, किस तरीके से जगह का चुनाव करना है, इन सारी चीज़ों के बारे में विस्तार से बताया जाता है। फिर अगर हम बात करें कि जब हम बकरियां लेकर आ रहे होते हैं तो हमारे यहाँ पर जब हम खाने की बात करते हैं, उन्हें फीड की बात करते हैं, तो फीड मैनेजमेंट हमारा कैसा होना चाहिए, एक संतुलित आहार हमें बकरियों को देना है ताकि जो हमारी ग्रोथ है, हमारी बकरियों की जो ग्रोथ है वो बराबर बनी रहे। तो वो संतुलित आहार कैसे बनाते हैं, उसमें क्या-क्या चीज़ें हमें देनी होती हैं, कितनी मात्रा उनकी हमें रखनी होती है, इसके बारे में हमको जानना होता है। तो इसके बारे में आपको पूरी जानकारी दी जाती है। समय पर अलग-अलग जैसे मौसम बदलते रहते हैं तो उन मौसम के हिसाब से हमें कैसे तैयारी करनी चाहिए, फार्म का मैनेजमेंट कैसा होना चाहिए, बकरियों का मैनेजमेंट कैसा होना चाहिए, फिर उसमें कौन-कौन सी बीमारियां जो हैं वो फैलती हैं तो उनका बचाव हमें किस तरीके से करना है, उन सारी चीज़ों के बारे में आपको जानकारी दी जाती है। संक्रमित रूप से अगर हम बात करें तो कौन-कौन सी ऐसी बीमारियां हैं जो फैलती हैं जिनके बचाव के लिए हमें टीकाकरण करना ज़रूरी हो जाता है, तो कौन-कौन से टीके हैं कब कब क्या डोज उनकी देनी होती है, इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देते हैं। फिर जब हम जो और छोटे छोटे क्रियाकलाप होते हैं बकरी पालन के ऊपर, कि जैसे बकरियों के खुर को बनाना, उनके सींगों को काटना, बाड़े की साफ़ सफाई, है ना, इनको इनकी डिवॉर्मिंग किस तरीके से करनी चाहिए, फार्म की डिवॉर्मिंग किस तरीके से करनी चाहिए। फिर हम बात कर लेते हैं कि जैसे अगर हम अपने फार्म पर बकरियां रख रहे हैं तो उससे और अधिक लाभ हम कैसे कमा सकते हैं। तो जनरली हम बात करते हैं जो कैस्ट्रेटेड मेल होते हैं, तो कैस्ट्रेशन किस तरीके से करना चाहिए, क्या उम्र पर करना चाहिए, टैगिंग कैसे उनकी करनी चाहिए, जो कुर्बानी वाले बकरे हैं उनको किस तरीके से तैयार करना चाहिए, उनका फीड किस तरीके से हमें तैयार करना है ताकि जो एक ग्रोथ रेट हमें मिलती है वो बराबर मिलती रहे। तो इन सारी चीज़ों के बारे में आपको इसमें बताया जाता है। साथ ही साथ जो अभी सरकार के द्वारा जो चलाई जा रही योजनाएं हैं उनके बारे में, खास करके अगर मैं बात करूं राष्ट्रीय पशुधन मिशन जो एनएलएम है, इसके ऊपर आपको विस्तार से जानकारी दी जाएगी। आपको अपनी प्रोजेक्ट रिपोर्ट किस तरीके से तैयार करनी है इसके ऊपर जानकारी दी जाती है। फिर हम बात करें कि आप लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स, क्या-क्या दस्तावेज़ों की ज़रूरत होती है, किस तरीके से आप, है ना, लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपके क्षेत्र में, आपके राज्य में कौन-कौन सी योजनाएं चल रही हैं, इसके ऊपर आपको पूरी जानकारी दी जाती है। और बकरी पालन से संबंधित ए टू जेड आपको जो जानकारी है इस ट्रेनिंग के दौरान सीखने मिलेगी, बारीकियां मिलेंगी। साथ में एक सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा जो इन फ्यूचर आप कभी भी आ, आप अगर मान लीजिए फार्म शुरू करते हैं और आप सरकार की योजनाओं का लाभ उठाना चाहें तो वहाँ पर ये आपका सर्टिफिकेट भी मान रहेगा, जिससे आप जो लोन वगैरह के लिए अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर भी ये काम में आएगा। अधिक जानकारी के लिए सर का नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि पिछले तीन से चार सालों से लगातार जो आनंद भावे जी हैं वो ट्रेनिंग आयोजित करते रहते हैं। दोनों मोड पर ट्रेनिंग का आयोजन होता है, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड पर काम होता है। तो बिल्कुल अधिक जानकारी के लिए आप सर के सर से संपर्क कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन पर आपको देखने मिल जाएगा और स्क्रीन पर भी नंबर आपका चल रहा होगा। आशा करता हूँ ये छोटी सी जानकारी, ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद ज़रूर आया होगा। पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.